हलो दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस चनल जेपी नर्सिंग गेडर में जैसा कि आपको पता हिए कि हमने आप से प्रोमिस किया था कि पीजय संगोर और आपका सब्सक्राइब करें इस वार आपके पास एक ग्रैंड मोका है कि आप एक नर्सिंग बन सकते हैं और 80,000 रुपे की सेलरी आप इन हैं ले सकते हैं तो मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग इस चीज के लिए अच्छे से प्रिपेर हो जाएं अच्छे से अपनी तयारी को मजबू नामारे में जसारी कुछ आपने पढ़ेंगे बहुत रहें कैस्क्राइब आपके आपके लिए नर्सिंग बढ़ाने वाली होग बीजी के को सब्सक्राइब गराने वाली है और उसके के अलावा अपने प्रेधीग सब्सक्राइब करें कुश्चनजंग और राहुल गरं मेरा सब्सक्राइब कराने और परफे कंविस्ट्ट्रा यह भी मीरा उट्टे करांगे न्यू डेली तो मैं आज आपको में स्वाइब करने वाला हूं बागी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैला के दबाना बिल्कुल ना बुले हैं आपसे डेली प्रफिक क्लासेश होने वाली mcq's की और रहुल सार इस्पेशली आपको टॉपिक्स भी पढ़ाने वाले कमशनी नर्सिंग के हैं तो जैसा कि हम बिना टाइम विश्ट के पहले कुश्ण पर आते हैं तो आप पहला कुशन पढ़िए पहला कुशन क्या कहा रहा है दक कॉज प्रवार नियुरोजैनिक शॉक में इंक्लूड अल आफ फोलॉइंग एक्सेप्ट सबसे में जो गलती होती है अपन कुश्चन पूरा नहीं पढ़ते हैं यह एक्सेप्ट वर्ड हमें से आमें मरवा के जाता है यह लास्ट में होता है चुपारुस्तम होता है यह तो हमें ब नियुरोजैनिक शॉक में क्या होता है अपना ब्रेडिक आइडिया गोटिट नियुरोजैनिक शॉक में ब्रेडिक आइडिया प्लस वार्म स्किन आपको देखने को मिलेगी पिंकिस स्किन इसमें देखने को मिलेगी यह की फीचर है नियुरोजैनिक शॉक के और मॉस्ट बेटी कालुई होता है और पिंक से नावको देखे तो आप समझे ना नियुरोजनिक शॉॉक है अब अपन इसमें देखो इस्पैल इसरा डेते हैं तो इसमें लंबर पाइब ऊसके जाता है तो नियुरोजनिक शॉउक उसका मेन रीजन बन जाता है साइकिक ट्रॉमा साइकिक ट्रॉमा हो गया तो नियुरोजेनिक सौक कॉमन है सर्जरी सर्जरी में भी चांसे जोते हैं नियुरोजेनिक सौक के लेकिन जो अपना क्या कहते हैं पल्मोनरी एंबोलिज्म कभी भी नियुरोजेनिक सौक क्रेट नहीं करता है पल्मोनरी एंबोल जैसे pulmonary embolism होता है लेकिन neurogenic shock कभी भी create नहीं करता है pulmonary embolism तो इसका असर हो जाएगा अपना B मैं सारे जो questions कराँगा उसका rational दोंगा सारे जो options हैं सारे options के rational दोंगा तो इसलिए आप पूरे सारे questions को अच्छे से पढ़ें read करें और उसके बाद आप answer करें got it next question पर आते हैं अपन what is the other name of gas gangrene आपने खूब पढ़ा होगा gas gangrene gas gangrene gas gangrene बारे में पढ़ा होगा diabetic foot में होता है अपने को देखने को मिलता है diabetic foot अब आपको ये चीज़ पता हो नीची कौँसा जो क्या करते हैं diabetes का कौँसा ऐसा पाट है कौँसा ऐसा फैक्टर है या फिर ऐसा कौँसा सबडिविजन इसके अंदर आपको diabetic foot देखने को मिलता है ये चीज में आपको नहीं बताने वाला हो यह चीज आपको थोड़ा थोड़ा रिकॉल करने को साथ कि यार सबसे अच्छा टेक्निक होती है पड़ाई कि जब आप कुस्टन कर रहे हो तो only उसके आंसर पर फोकस ना करें कि आंसर के सासद आप जुग अधर उप्शन से अब उसमें सोचें कि वो किस जगे तक आप उसको रीच आउट कर सकते हैं गोटिट के अंडिट यस यह फंगल इंफेक्शन अप्वह कभी यह फंल इंफ्यक्शन में कभी गह्यूंदिन नहीं होता, D option, Clostedial Myocytis, Clostedial Myocytis, तो इस कहां से चले जागा D next question large amount of citrate blood भूँत easy question है मैंने थोड़ा सा modified किया question को थोड़ा सा पढ़िया large amount of citrate blood given over a sort period of time causes citrate blood आप दे रहे हैं citrate हमेचा किसको bind करके रखता है calcium को अगर आपने large amount of citrate दे दिया citrate blood अगर आपने patient को दे दिया क्या करता है अगर वो केलसेम को बाइंड करकर रखेगा तो बलड़ तो जा रहा है पर फेसेंज के पास लेकिनुआ का ऐइपकर किलसीमिया वाला बॉट्लामा प्राना ब्लड है नोटमेल को इंक्रीज कर दोस्तों इसका चला जागा वैसे डी सब्सक्राइब पनाते हैं विच इजी कुछन है छोड़ो वाट विच आफ फॉलोंग इस नोट फैक्टर इंफ्लेंसिंग इंफ्लामेशन बहुत इजी कुछन है दोस्तों एजी पीजाई और यह पीजाई संग नौर में इसी तरह कुछन हैंगे लेकिन कितना गुमाने वाला कुछन है सोच आप इस तरह कुछन है तो देखो एडिक्वेशी नहीं होगी तो इंफ्लामेशन क्रेट जाएगा नूट्रिशन नूट्रिशन प्रॉपर नीम लेगो तो कही बार हो जाएगा सेक्स से फीमेल और मेल में इस चीज़ का जैसे फीमेल होती है बहुत होती है उनको हमेटमा ब ग्लोबली इन इफेक्टेशन नहीं करते हैं क्योंकि लार्ज कोंचील यह कुटीयों यह कोई रिजन नहीं थिक प्रिप्टेशन हां यह बहुत प्यारा कोशन आप देखिए को पढ़िए को which of the following is a type of isolation which of the following is a type of isolation consists of plastic tent that completely sealed the patient from environment environment laminar airflow room laminar airflow room आपको mostly मिलेगा जो cancer वाली जो रूम होते है ना cancer जिसमें तीम थरी भी चल रही हो या hemato-oncological room उसके अंदर आपको laminar airflow रूम मिलेंगे positive isolation positive isolation आपको कहां मिलेगा TV वाले पेसेंट जाहां एड्मिट है वहां मिलेगा reverse isolation जो मरसा सर्शा से इंफेक्टेड हुए वहां आपको मिलेगा लेकिन life Iceland आपको इसी जगे मिलेगा plastic tank जहां मतलब कि इस तरह का plastic tank consistent जहां बिल्कुल patient shield है ठीक है environment से वह को सा चाइब होता है life Iceland इस कहां से चला जागा दोस्तों see next question which of the following factors not affecting the healing process बताइए दोस्तों hormone influence बिल्कुल करेगा एज बिल्कुल करेगा foreign bodies लेकिन color of the skin कभी भी नहीं करेगा got it next question यह बड़ा प्यारा question है यह भी मैंने लिया था कि वा विच विच इस दा full of TIGH यानि की full form of TIGH आपने कहीं नहीं पढ़ा होगा यार आपने बहुत सारी चीज़े पढ़ेंगी total intake of growth hormone पढ़ा होगा आपने ठीक है none of the none of the time incident goal hormone यह पढ़ा होगा लेकिन TIGH की full form होती है यह सीधा याद करने वाला वाला question है इसलिए में डाला है क्योंकि SGPG mainly question इसी तरह के पूछता है कि यह जहां बहुत ज़्यादा learning की जरूद नहीं है बहुत ज़्यादा सिर्फ आपको याद कर याद करने चीज़ है बस तो TIGH इंफ्रामेटरी रेस्पोंस टूए पैथोज़न अपने body आप अपने body में अंटर हुआ इंफ्रामेटरी रेक्षन हुआ तो उससे क्या होगा इफ्रम्स क्या होगा ओवर रेस्पोंस एलर्जी बिल्कुल नहीं होगा ये तो इसका साथ चला जाएगा which type of shock occur due to failure of the heart to pump बिल्कुल सही है कार्डियोजनिक श्रॉक गॉट इट दोस्तों इसको तो क्या एक्स्प्रेंट करूँगा मैं कार्डियोजनिक श्रॉक बिल्कुल इसमें ठेके कार्डिया हो जाता है हाइपरटेंशन हो जाता है गॉट इट अब इसमें आता है अपना अब कुछ ऐसे कुस्टन से ले लेते हैं जो थोड़े से और अपन को इलिबरेट करेंगे देखो वेन अक्लाइंट इब थ्रॉम्बसाइट उपीने पहले तो आपको पता होना ज़िए थ्रॉम्बसाइट उपीने कहते किसे हैं इब सिटूंघ की कमी कामी है प्लिटली के लाता है है ब्लेन को प्रॉपर नीपाएगा एक होने के चांसेज होते हैं डा नर्स इंटेफटेट रेट इस में इंडिकेट विच औव्ला आप लहाएगा स्टेस जिंगल डघ्रिटि नहीं आःइसा कुछ यह भी नहीं होता अब मैंने चारों ही गलत करते हैं अब बताई इसमें असर कोई सा थोड़ा सोच ये फिर मुझे आंसर बताई ये बाकी मैं तो आपको बता नहीं वहला हूं के सब से साहने सिक्राइब होता है तनके होगाई है के पीच में कुछ ना उनके में इंदर क्याल को जाती है gyn 설 मैबुर्ज कोई रिट अगर सिर्वा पीनी पीन नहीं मैएगार कर देक्गर ब। गी चैन्स से क्या जाएगा दोस्तों भी रेडियों से मुझे बिल्कुल नहीं ब्रेडिया सबसे नेर पल्स प्रेसर गोटिट दोस्तों बाकी आप भी इस कुछिन का मुझे आसर दीजीएगा बड़ा प्यारा question है मैं अगली वीडियो में मुझे comment करके बताएगा इस question का answer क्या होगा बाकी में next वीडियो में question का answer आपको और reveal करूँगा लेकिन आप इस question को पढ़िए बड़ा प्यारा question है यह बाकी एप ने फोर्षन लेते हैं प्लेटलेट राड्मिस्टर अंडर विच आवफ फॉलोंं करनीं नहीं करनी है प्लेट आपको ड्मीनिस्टर नहीं करनी है अगर सबसे पहले आपको वाम करना होता है यह जरूरी नहीं है सबसे में जैंटली रोटेट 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 करेंगे आपको थोड़ा वाम होगा वाम होगा तो वह प्लेट रूम टेंप्रेचर पर आएगा ताव अपन प्लेट प्लेट कर देंगे तो इसका चलाए जागा सीव दोस्तों आज के सेशन में इतने ही कुस्टन रखेंगे बाकी नेश्ट कोशन अगले सेशन में अपन डील करने वाले हैं लेकिन आपको मैंने एक कोशन छोड़ा इसके अंदर जिसका आशर आपको मुझे कमेंट वक्स में डालना है और बताना है मुझे क्या रहने वाला है बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए तो बहुत जल्दी जेपी नर्सिंग एडर आपके लिए टेस्ट सेरीज भी लॉंच करने वाला है जो फ्री आपको स्ट आपके लिए टेस्ट सेरीज रहेगी गोटेर दोस्तों